Good evening everyone. Recently EPFO ने 577 Vacancies आउट करी हैं और ये जो 577 Vacancies हैं इनके लिए एक Examination कंडक्ट किया जाएगा और ये Examination UPSC जो कि इतनी क्रेडिबल एजेंसी है Examination कंडक्ट करने के लिए सेंट्रल लेवल के, चाहे आईएएस का एग्जाम है, चाहे सीएपीएफ का एग्जाम है, सीडीएस का एग्जाम है, ऐसे ही मल्टीपल Examination UPSC कंडक्ट करती है और बहुत फेयर, एफिशिएंट और कैलिबर वाली एजेंसीज गवर्नमेंट में से आती है, वो इसका Examination कंडक्ट करेगी। टेंटेटिवली Examination जुलाई या अगस्त के मंथ में कंडक्ट किया जाएगा। तो अभी हमारे पास एक कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ टाइम है, अगर हम इस Examination को प्रिपेयर करते हैं तो बहुत फेयर चांस है कि आपका पेपर भी क्वालिफाई हो सकता है। CivilsTap अब आपके लिए एक फ्री Initiative लेकर आया है। जैसे पंजाब में हमने एक बार कोऑपरेटिव इंस्पेक्टर का एक Initiative लिया था जिसको 60,000 से ज्यादा बच्चों ने देखा था, ऐसे ही उसी कैलिबर का ये Initiative है जिसमें हम Free of cost EPFO का एक लाइव बैच आप लोगों को पढ़ाएंगे। डेली 2 घंटे की क्लासेस रहेंगी। 1 March से ये बैच शुरू होगा और इस बैच में आपको Notes दिए जाएंगे, जैसे पहले भी दिया गया था, Notes दिए जाएंगे, मेगा सेशंस होंगे एमसीक्यू के। इस तरीके से इसको कंप्लीटली आपको पढ़ाया जाएगा। तो जिन बच्चों ने प्रिपरेशन को किक स्टार्ट भी करना है उनके लिए भी ये काफी बड़ा बैच रह सकता है, उपयोगी रह सकता है। पेड कोर्सेज अगर आप कहीं ज्वाइन करते हैं तो उनसे भी बेटर ये कोर्स आपके लिए साबित हो सकता है। तो आपको जरूरी नहीं है कहीं पैसा देके ही ज्वाइन करना हो, आप इसकी क्लासेस 8 10 15 दिन फॉलो कीजिए। अगर आपको लगे कि ये वर्थ है तो रेदर देन कि आप कहीं पेड कोर्स में एडमिशन लें, आप इस कोर्स को भी फॉलो कर सकते हैं। इस प्रकार से ये करिकुलम रहेगा। ये कोर्स हमारे जो आईएएस वाला Youtube Channel है CivilsTap, उसके थ्रू एग्जीक्यूट किया जाएगा। उसके लिंक मैंने नीचे description में आप लोगों के साथ शेयर किए गए हैं। हर लेक्चर के साथ आपको Notes भी दिए जाएंगे। Notes के लिए आपने हमारी ऐप जो कि ऑलरेडी आपके पास है पंजाब सक्सेस मंत्रा, उसी के अंदर एक कोर्स डिटेल बन जाएगा। उसी में कोर्स के अंदर आप इसके Notes को आराम से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो ये काफी अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है उन विद्यार्थियों के लिए जो बहुत लंबे अरसे से आईएएस की प्रिपरेशन कर रहे थे, पीसीएस की प्रिपरेशन कर रहे थे, या हिमाचल के अन्य Examination, चाहे नायब तहसीलदार है, इस साल कोऑपरेटिव इंस्पेक्टर, ये जो Examination लिटिगेशन में फंसे हुए हैं लगातार हिमाचल के अंदर एक चीज देखने को मिल रही है कि कमीशन कोई भी Examination फेयर फॉर्मेट में नहीं कंडक्ट करवा पा रहा, जिससे मैं देखता हूं कि आप लोग कितने ज्यादा डीमोटिवेटेड हैं इस टाइम पे और बहुत ही ज्यादा डिसएंचांटेड हैं गवर्नमेंट से, जिस तरीके से माहौल चल रहा है और जिस तरीके से पेपर टाइमली नहीं कंडक्ट किए जा रहे, अनएम्प्लॉयमेंट रेट लगातार बढ़ रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर पहले ही बहुत कम एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता था, प्राइवेट सेक्टर ना के बराबर है पंजाब के अंदर। तो ये काफी अच्छी, अ, एक रिक्रूटमेंट ड्राइव है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा की जा रही है, जिसमें आप इस पेपर को जिस तरह से अभी तक आपने पढ़ा है, हमारे इतने सारी Initiative में आप लोग बने रहे हैं, तो आपके लिए काफी उपयोगी होगा, क्योंकि आप में वो कैलिबर है और उस तरह का ऑलरेडी आप पढ़ चुके हैं जो इस पेपर की रिक्वायरमेंट है।
ईपीएफओ जो कि एक संस्था है जिसका काम है कि आप लोगों के लिए ईपीएफओ जैसे employment provident fund, provident fund हम समझते ही हैं पीएफ, उसको मैनेज करती है। 25 करोड़ हिंदुस्तानियों के अकाउंट्स इनके पास है जिनके फंड को मैनेज किया जाता है। बहुत बड़ी संस्था है, दो लेवल पे रिक्रूटमेंट कर रही है। इसमें एक जॉब है जिसको बोला जाता है एओ या ईओ। एओ स्टैंड फॉर है ना accounting officer and EO stand for enforcement officer. ये एक पेपर है जिसके अंदर 418 वैकेंसीज निकली है। इसके साथ साथ ईपीएफओ का ग्रुप ए सर्विसेज भी है जिसको बोला जाता है APFC, assistant provident fund commissioner. बहुत अच्छी जॉब्स हैं, ग्रुप ए सर्विसेज है, इक्विवेलेंट टू आईएएस इसको कंसीडर किया जाता है in terms of perks, privileges. उस कैलिबर की भी जॉब है जिसके अंदर 159 वैकेंसीज निकली हैं। तो ये दोनों ही पेपर ईपीएफओ कंडक्ट करवाएगा। आप इसे इस तरह से समझ सकते हैं जैसे आपका पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन है, वो एसडीएम डीएसपी के लिए एक पीसीएस का पेपर लेता है, एक पेपर नायब तहसीलदार और कॉपरेटिव के लिए भी लेता है। इसी प्रकार से ये दो डिफरेंट डिफरेंट कैलिबर की जॉब है और इन दोनों के लिए ही जो कंप्लीट सिलेबस है जिस डेप्थ तक पढ़ाया जाएगा, हमारी जो आईएएस की फैकल्टी जिन्होंने पंजाब सक्सेस मंत्रा पे आज तक कभी नहीं पढ़ाया था, मैंने नहीं पढ़ाया था, विशाल सर ने नहीं पढ़ाया, हितेश सर, जितने भी हमारी आईएएस की फैकल्टीज है वही इस कोर्स को पढ़ाएँगी। तो काफी बड़े लेवल पे इसको एग्जीक्यूट किया जा रहा है, पैन इंडिया में एग्जीक्यूट किया जा रहा है। माना जा रहा है कि 1 से 2 लाख बच्चे इस कोर्स को लगातार देखेंगे। तो इस तरह का कोर्स पहली बार इंडिया के अंदर इतने बड़े लेवल पे, नेशनल लेवल पे किया जा रहा है। तो आप भी इस कोर्स का हिस्सा जरूर बनिए। जो लोग काफी लंबे समय से तैयारी के प्रोसेस में, उनके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि अगर आपने इतना पेशेंस रखा है, एक एफर्ट और जो है सिंसियर देने की आवश्यकता है, बस 4-5 महीने की बात है, इस Examination को आप क्लियर कर सकते हैं। डूएबल Examination है। ब्यूटी क्या है, पीसीएस या आईएएस की आप तैयारी करते हैं तो प्रीलिम्स भी है, मेंस भी है, इंटरव्यू भी है। मेंस अपने आप में इतना पेचीदा है, यहाँ पे कोई मेंस नहीं है, सीधा प्रीलिम्स क्वालिफाई करना है एमसीक्यू बेस्ड और आपने इंटरव्यू के लिए अपीयर हो जाना है यूपीएससी बोर्ड के सामने। तो आप देखिए कि केवल टू स्टेज फिनोमिना है, इसलिए काफी डूएबल है जब टू स्टेज है, तो मींस ज्यादा चांसेस हैं कि आप इसे क्रैक करेंगे। बस प्रीलिम्स को आप लोग अच्छे से संभाल लीजिए, आपका आराम से ये पेपर क्वालिफाई हो सकता है। पेपर का जैसे मैंने बताया जुलाई या टेंटेटिवली सितंबर के मंथ में होगा, तो जो लोग इस प्रोसेस में हैं उनके पास अच्छा खासा टाइम अभी है। तो ये दो संस्थाओं के नाम मैंने दिए हुए हैं। इसकी डिटेल नोटिफिकेशन और फॉर्म फिलिंग यूपीएससी की वेबसाइट पे की जाएगी। upsc.gov.in इसका यूआरएल है, वहाँ से आप फॉर्म फिलिंग भी कर सकते हैं। एज देखिए, जो पहला Examination मैंने लिखा ऑडिट इंस्पेक्टर, ऑडिट ऑफिसर या एनफोर्समेंट ऑफिसर, इसकी जो एज है वो 30 साल है। अलग-अलग कैटेगरी की अलग-अलग है, आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। एपीएफसी की जो एज लिमिट है दैट इज 35 इयर्स। तो जो लोग यूपीएससी को लेके अभी जिनके एज की वजह से अटेम्प्ट खत्म हो गए वो भी इस Examination को दे सकते हैं। तो इसलिए बहुत अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, जो यूपीएससी में बहुत करीब तक पहुँचे उनके लिए अपॉर्चुनिटी है। अच्छा, इस बात से कोई लोग हताश ना हो। अच्छा, ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर ही, पंजाब सक्सेस मंत्रा पे। आप अगर इसके सिलेबस को देखोगे, जिसने स्टेट के किसी भी Examination की तैयारी करी है, कॉर्पोरेटिव की करी है, नायब तहसीलदार की करी है, वो भी इस पेपर को निकाल सकता है। आप सिलेबस को देखिए, प्रीवियस ईयर पेपर का जब मैंने एनालिसिस किया, उस एनालिसिस में क्या देखा, 120 क्वेश्चंस आते हैं हर क्वेश्चन 2.5 मार्क्स का है। टोटल जो वेटेज बनती है पेपर की वो 300 मार्क्स की है, वन थर्ड नेगेटिव है। लास्ट ईयर जो कट ऑफ गई थी 195 एक हमारे स्टूडेंट के थे, वो भी क्लियर कर दिया। मैं ऐसा मानता हूं पेपर में कंपटीशन ज्यादा है, 10 लाख बच्चे इस पेपर को देंगे और सीट्स उतनी ज्यादा भी नहीं है अगर 10 लाख को कंपेयर किया जाए तो। मींस कॉम्पिटिटिव पेपर है, ज्यादा स्कोर करना पड़ेगा, टफ नहीं है, कॉम्पिटिटिव है, ज्यादा स्कोर करना पड़ेगा। तो अगर आप इसमें 70% इंश्योर करते हैं, that's comes out to be nearly 210 marks, तो ये पेपर क्वालिफाई हो सकता है। 210 marks is a doable thing, ये हो सकता है, आए हैं हमारे बच्चों के। तो इसमें देखिए मैथ्स और इंग्लिश, आप पंजाब के कोई भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, मैथ्स और इंग्लिश उसका कार्डिनल हिस्सा है। 36 क्वेश्चन मैथ्स और इंग्लिश से आए हैं। ऐसे ही करंट अफेयर और जनरल स्टडी से 46 क्वेश्चन आए हैं। तो अगर आप इन दोनों से ही मिला के देखा जाए तो 50% से ज्यादा पेपर इन दोनों कंपोनेंट से ही आया हुआ है। तो आप देखोगे कि पेपर बहुत ज्यादा डुएबल है। अगर आप इसको देखोगे कि 36 सवाल यहां पर हैं और 56 सवाल यहां पर है, तो 94 क्वेश्चन आए हैं यहां से। बाकी बचे हुए 96, बाकी बचे हुए 26 क्वेश्चन, 24 क्वेश्चन इन डोमेन से आए हैं जो शायद आपके लिए नए हैं। इसमें क्या है, कंप्यूटर एक डोमेन है, इसमें industrial laws and labour laws एक डोमेन है, अकाउंटिंग एक डोमेन है। ये हम आपको Free of cost हमारे Youtube Channel पे, जैसा कि मैंने बताया, ये सारा ही कोर्स पढ़ाएंगे, ये भी पढ़ाएंगे और नोट्स भी देंगे इसके आपको साथ साथ। तो ये आपके लिए काफी इफेक्टिव होने वाला है, राइट। इसको आप लोग जरूर और जरूर फॉलो कर सकते हैं। सेशन सुबह, जैसे इसमें जो फैकल्टीज आप देखेंगे सारी ही फैकल्टी हाई कैलिबर फैकल्टी है। जनरल स्टडीज सारे ही यूपीएससी वाली फैकल्टीज आपको पढ़ाएंगे। इंग्लिश के लिए जतिन सर आप लोग जानते ही हैं, मैथ्स के लिए दुबे सर आप जानते हैं, ये लोग आपको मैथ्स और इंग्लिश पढ़ाएंगे। साथ ही साथ एडवोकेट आकांक्षा मैम है जो इंडस्ट्रियल लॉस, क्योंकि इसमें एलएलबी वाला सिलेबस पिक किया गया है। अकाउंटिंग के लिए हमारे पास गौतम सर हैं जो सीए हैं, वो आपको अकाउंटिंग पढ़ाएंगे। तो अच्छे कैलिबर के फैकल्टीज, एक्सपीरियंस फैकल्टीज आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ये सारे लिस्ट ऑफ फैकल्टीज है जो आपको पढ़ाएंगे। तो ये किसी भी पेड कोर्स से एनी डे बेटर होने वाला है। दूसरी बात, इसमें रोज सुबह 9 बजे लाइव लेक्चर है, शाम को 4 बजे लाइव लेक्चर है। बहुत सारे लोग वर्किंग प्रोफेशनल है, लाइव नहीं लगा सकते, वो बाद में भी इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं आराम से। रिकॉर्डेड है, लेक्चर रिकॉर्ड होके यूट्यूब की प्लेलिस्ट बन जाएगी, उसके अंदर पड़ा ही होगा, राइट। नोट्स आपको दिए जाएंगे। नोट्स के लिए आपने आपकी ऐप पंजाब सक्सेस मंत्रा के अंदर ही नोट्स हैं, उसका लिंक भी नीचे शेयर किया गया है। ऐसे ही हर सैटरडे को 5 दिन क्लासेस लगेंगी, मंडे टू फ्राइडे। सैटरडे को मेगा रिवीजन सीरीज चलेगी जिसमें 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस करवाए जाएंगे, वो भी इस कोर्स का पार्ट है। आपने कोई डाउट पूछना है, पोर्टल पे जहां पे आपके नोट्स हैं वहां डाउनलोड करने और उसी के नीचे आप डाउट भी पूछ सकते हैं। तो डाउट के मैकेनिज्म भी है, यूट्यूब के ऊपर भी आप डाउट पूछ सकते हैं। वैसे भी लाइव सेशन है, टू वे इंटरेक्शन रहेगा, डाउट लगातार आपके रिजॉल्व होंगे। मेगा सेशन के अंदर भी आप डाउट पूछ सकते हैं। उसके अलावा लगातार मैं आपके साथ संडेज को स्ट्रेटेजी लाइव सेशन लिया करूंगा, वहां पे आप जितने मर्जी डाउट पूछने, एकेडमिक डाउट पूछने, स्ट्रेटेजिक डाउट पूछने, मैनेजमेंट से रिलेटेड क्वेरीज करनी है, वो सब आप वहां आराम से पूछिए। तो बहुत अच्छा कोर्स रहने वाला है। इसके अलावा एपीएफसी जो कि एक लेवल ऊपर पेपर है, इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा सिलेबस है, एक स्टैट्स इसके अंदर आता है जो कि पंजाब पीसीएस के मेंस का भी पार्ट है, यहाँ पे हम आपको स्टैट्स पढ़ाएंगे। इसके अलावा जैसे डेवलपमेंट एंड ग्लोबलाइजेशन एक छोटा सा टॉपिक है जो इसके साथ एड ऑन किया गया है, ये भी हम आप लोगों को पढ़ाएंगे। तो निश्चिंत रहिए, सारा सिलेबस हमारे पढ़ाई से ही आपका, पहले भी ये पेपर जब हुआ था दो साल पहले हमारे पढ़ाई से ही आ रहा था, हमारी फैकल्टीज हैं, इन्होंने पढ़ाया था इस पेपर को, एक लाख से ज्यादा बच्चों को इन्होंने लास्ट टाइम 2019 की ही बात है जब ये पेपर आया था, 19 या 20 की बात है जब ये पेपर आया था, तब भी एक लाख के आसपास बच्चों को इन्होंने पढ़ाया है इस पेपर के अंदर। तो डूएबल पेपर है और आप लोग इसको बहुत आसानी से कर सकते हैं। इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए इसका यूट्यूब का लिंक नीचे दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, अदरवाइज आप सर्च भी कर सकते हैं CivilsTap, अगर आप टाइप करेंगे तो हमारे यूपीएससी वाले चैनल का लिंक आ जाएगा, वहां से भी आप इसको फॉलो कर सकते हैं। तो 1 मार्च से ये कोर्स स्टार्ट हो जाएगा, उस 1 मार्च के बाद आप इस कोर्स को आराम से फॉलो कीजिए और इसको लगातार देखते रहिए। आप इसके नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए, जो कोई वर्किंग है वो भी इस कोर्स को जरूर बने हुए रहिए। अगर आप ऐसे डिपार्टमेंट में हैं जो रिलेटिवली एपीएफसी के कंपैरेटिवली उतना बड़ा डिपार्टमेंट नहीं है, ग्रुप ए सर्विस नहीं है, आपको भी देना चाहिए जो पेपर को, राइट। इसके अलावा कोई भी इंक्वायरी आपकी है तो आप हमें डिस्क्रिप्शन में हमारा ऑफिशियल नंबर शेयर है, आप लोगों के पास है ही ये नंबर, आप हमें डायरेक्टली भी कॉल कर सकते हैं, राइट। चलिए जी, थैंक्स अ लॉट।